आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर Mi के फ़ोन में आपको प्रॉब्लम आ रही है कि आपके फ़ोन में यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रही है, आपके फ़ोन की ऑडियो साउंड वर्क नहीं कर रही है या फिर कॉल आने पर आपको साउंड नहीं आता है, तो साउंड से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे आप ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करना है। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हैं sound and vibration. Sound and vibration option पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। अगर आपका नोटिफिकेशन में रिंगटोन नन सेलेक्ट है, यानी कि कोई रिंगटोन आपने सेलेक्ट नहीं की है या फिर रिंगटोन में आपको कोई यहाँ पर साउंड सेलेक्ट नहीं है, तो अपने फ़ोन में कोई आपको रिंगटोन सेट कर लेनी है। इन पर क्लिक करके अपने अकॉर्डिंग जो साउंड आप यहाँ पर सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद आपको एडजस्ट वॉल्यूम में चेक करना है। अगर आपका वॉल्यूम फ़ोन का यहाँ से कम कर रखा है तो आप यहाँ से ऑन कर दीजिए, यानी कि यहाँ से आपको वॉल्यूम को फुल कर देना है कुछ इस टाइप से। तो सारे वॉल्यूम इस टाइप से आप इंक्रीज़ करिए और ये ज़रूर आपको चेक करना है। और ये चेक करने के बाद आपको यहाँ पर चेक करना है अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करके। अगर आपने अपने फ़ोन में म्यूट यानी कि साइलेंट को ऑन कर रखा है, इस ऑप्शन को ऑन कर रखा है, तो आप इसे बंद कर दीजिए। और उसके बाद आपको मिलेगा एक ऑप्शन डी एन डी। अगर आप इसे ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन में जो कॉल मैसेज आएगा उसका साउंड आपको नहीं आता है, तो आप इसे भी बंद कर दीजिए। और ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद आपको चेक करना है अपने फ़ोन को बंद करके चालू करके आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, उसके बाद भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपके फ़ोन में हो सकता है कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम होगी, यानी कि यहाँ पर आपके फ़ोन का हो सकता है स्पीकर ख़राब होगा या फिर आपके फ़ोन में कुछ हार्डवेयर इशू है, तो वो अपने फ़ोन के आप सर्विस सेंटर पर चेक करा सकते हैं और अपने फ़ोन को रिपेयर करा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।